सुप्रभात मेरी कक्षा दो के छात्रों, आज हम पढ़ेंगे पाठ पंद्रह, मेल जोल से रहो, आपकी पुस्तक कल्पवृक्ष से। यह एक स्वार्थी बिल्ली किटी की कहानी है, जो किसी से बात करना नहीं पसंद करती थी और अपने खिलौनों को दूसरों से नहीं बांटती थी। वह अकेले खेलना और खाना पसंद करती थी और जब भी कोई उसके पास आता तो वह उसे दूर जाने को कहती थी। एक दिन जब उसके दोस्तों ने उसकी गेंद से खेलने का अनुरोध किया तो उसने उन्हें भी इसी तरह डांटा और वे निराश होकर वापस चले गए। किटी अपनी गेंद के साथ अकेले खेल रही थी। वह गेंद को लुढ़काती और उसे पकड़ने के लिए दौड़ती थी। जब वह थक कर बैठ गई, उसने देखा कि चींटियाँ मिलकर खाना एकत्रित कर रही थी और चींटियाँ साथ मिलकर एक मीठा गीत गा रही थी। यह देखकर किटी को अच्छा लगा। किटी ने देखा कि तितलियाँ फूलों की क्यारी में मिलकर रस पी रही थी और पेड़ पर मधुमक्खियाँ फूलों के रस से शहद बना रही थी। उसे यह देखकर अच्छा लगा कि सभी जीव मिलजुल कर काम कर रहे थे, लेकिन फिर उसे अपने अकेलेपन का एहसास हुआ और उसे अपने दोस्तों की याद आई। किटी अपने दोस्तों को ढूँढने निकल पड़ी और पूरे बगीचे में उन्हें खोजा। आखिरकार थककर बैठ गई तो उसके दोस्त उसके पास आए। किटी ने उनसे माफ़ी मांगी और कहा कि उसे समझ आ गया है कि मिलजुल कर रहने में ही मज़ा है। उसके बाद से वे सभी हमेशा साथ खेलते और साथ ही सोते थे। धन्यवाद।